Hi, welcome back. आज देखते हैं function returning pointer को, जानेंगे कि फंक्शन, ऐसा फंक्शन जो कि pointer रिटर्न कर रहा है, मतलब इसको आप ध्यान से समझिए कि यहाँ पर देखेंगे in C programming language a function can return pointer also. जैसे कि जब हम कोई भी फंक्शन लिखते हैं तो हम प्रोटोटाइप में एक नॉर्मल उसका रिटर्न टाइप देते हैं, फॉर एग्जांपल इंटीजर, और फिर एक नाम देते हैं फॉर एग्जांपल फंक्शन वन, और यहाँ पे कुछ आर्ग्यूमेंट्स होते हैं या तो आर्ग्यूमेंट्स नहीं भी होंगे, ठीक है। लेकिन ये जो function returning pointer है, तो क्योंकि ये pointer रिटर्न कर रहा है इसलिए एक स्पेशल टाइप का pointer होगा। तो यहाँ पर आप इसके जनरल फॉर्म में यानी कि सिंटैक्स में आप देखेंगे कि एक रिटर्न टाइप तो रहेगा ही, कि किस टाइप का pointer ये रिटर्न करने वाला है। साथ में हमको यहाँ पे इंडायरेक्शन ऑपरेटर को ज़रूर यूज़ करना है, क्योंकि ये हम बता रहे हैं कि ये ऐसा फंक्शन है जो कि pointer रिटर्न कर रहा है। जैसे हम जब हम pointer डिक्लेयर करते हैं तब भी हम इंडायरेक्शन ऑपरेटर का यूज़ करके ऐसा कुछ करते हैं, फॉर एग्जांपल इंटीजर ये pointer पी। वैसे ही जब हम ऐसा फंक्शन बना रहे हैं जो कि pointer रिटर्न करने वाला है, तो हमें फंक्शन नेम और जो उसका रिटर्न टाइप है उसके बीच में इंडायरेक्शन ऑपरेटर को स्पेसिफाई करना ज़रूरी है, तभी कंपाइलर समझेगा कि ये ऐसा फंक्शन है जो कि क्या रिटर्न करेगा। Function returning pointer मतलब फंक्शन एड्रेस को रिटर्न करेगा और मेन बॉडी में कोई pointer उसको कैच करेगा, ठीक है। और वैसे इसकी कुछ आर्ग्यूमेंट लिस्ट होंगी, यानी कि यहाँ पे हम पैरामीटर्स पास करेंगे जैसे रिक्वायरमेंट होगी। देन अंदर यहाँ पे बॉडी ऑफ द फंक्शन होगा जो कि एक आम फंक्शन में होता है, मतलब जो भी इसका बॉडी होगा। और यहाँ रिटर्न स्टेटमेंट जो है, रिटर्न जब हम यहाँ पर कर रहे हैं तो यहाँ से हम pointer को रिटर्न करेंगे, यानी एड्रेस को रिटर्न करेंगे। चलिए आगे इसका जो प्रोग्राम है इसको समझते हैं। देखिए इस पार्ट में ये वाला जो पार्ट है ये है फंक्शन का डिक्लेरेशन, और यहाँ पर आपने देखा इस लाइन में कि हमने यहाँ पर ये ये एक इंडायरेक्शन ऑपरेटर जो है इसको हमने स्पेसिफाई किया हुआ है। तो ये जो फंक्शन है, इस फंक्शन का, ये फंक्शन का काम क्या होगा कि ये एक ऐसे pointer को रिटर्न करेगा जो कि इंटीजर टाइप के अदर वेरिएबल को पॉइंट कर रहा होगा, ठीक है। अब क्योंकि एक फंक्शन एड्रेस को रिटर्न करने वाला है तो मेन बॉडी में उस एड्रेस को एक्सेप्ट करने वाली चीज़ भी इंटीजर टाइप की होनी चाहिए। तो हमने यहाँ पे इंटीजर pointer पी, ये एक यहाँ पे वेरिएबल pointer टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर किया हुआ है। देन नेक्स्ट स्टेटमेंट में हम p is assigned by function one को हमने यहाँ पे कॉल कर लिया। मतलब सबसे पहले आप इस पार्ट को देखिए, ये पार्ट एग्जीक्यूट होगा। जैसे ही इस पार्ट पे पहुँचेगा तो जो प्रोग्राम का फ्लो है वो फंक्शन की बॉडी पे जंप करेगा, ठीक है। यहाँ पर अब यहाँ पर हमने एक स्टैटिक वेरिएबल बनाया हुआ है int x is equal to यानी इंट एक्स, और इसको डिक्लेरेशन के टाइम पे इनिशियलाइज कर दिया है असाइन विथ ट्वेंटी, ठीक है। और रिटर्न स्टेटमेंट में एड्रेस ऑफ एक्स, यानी कि देखिए स्टैटिक टाइप का एक एक्स नाम का इंटीजर टाइप का वेरिएबल बना हुआ है जिसमें हमने ट्वेंटी डाल दिया है। इसका व्हाट्सएवर एक एड्रेस होगा, तो ये एड्रेस को हम रिटर्न कर रहे हैं कहाँ, ये यहाँ से, यानी जहाँ पे फंक्शन ये सारी ये एग्जीक्यूशन परफॉर्म करने के बाद जब लौटेगा तो आप इस लाइन को रिप्लेस कर दीजिए एड्रेस ऑफ एक्स से, ठीक है। मतलब फंक्शन वन जब कॉल हुआ, बॉडी में गया और यहाँ से रिटर्न क्या किया, एड्रेस ऑफ एक्स। सो अभी पी में कुछ भी इनिशियलाइज नहीं था, देखिए हमने पी को डिक्लेयर किया, देन पी को पी इज इक्वल टू यानी p is assigned with function one, okay. तो जैसे ये एग्जीक्यूट होगा तो आप इसे ऐसा समझ सकते हैं p assigned with address of x, ठीक है। अब एड्रेस ऑफ एक्स क्या है, वन वन वन। सो पी जो कि हमने pointer मेन बॉडी में बनाया था ये पी हो गया, अब इसमें है वन वन वन। सो इसका मतलब यही हुआ कि p is now pointing to x। So next जो यहाँ पर प्रिंट स्टेटमेंट दिए हुए हैं, ये जो प्रिंट स्टेटमेंट दिए हुए हैं इनसे अब हम क्या क्या प्रिंट कर रहे हैं। देखिए सबसे पहले स्टेटमेंट में हम सिर्फ p को प्रिंट कर रहे हैं, मतलब p की वैल्यू, क्योंकि p की वैल्यू एक एड्रेस है, दैट इज वाई हम यहाँ पे percent u as a format specifier use कर रहे हैं। एंड नेक्स्ट स्टेटमेंट में हम pointer p स्पेसिफाई कर रहे हैं। pointer p का मतलब क्या है, अभी हमने देखा p is a pointer type of variable जिसमें क्या आ गया है, एड्रेस ऑफ x। सो ये पॉइंट कर रहा है वन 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 x को, और x में क्या है ट्वेंटी, ठीक है। तो pointer p का मतलब जैसे कि मैंने पिछले वीडियोस में बताया कि अगर सिर्फ p लिखा हुआ है तो p की वैल्यू, और अगर pointer p लिखा हुआ है तो मतलब p जिसको पॉइंट कर रहा है उसकी वैल्यू, मतलब x की वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आंसर आना चाहिए, ये फर्स्ट इस प्रिंट स्टेटमेंट से हमें एड्रेस मिलेगा और इस प्रिंट स्टेटमेंट से x की वैल्यू मिलेगी, ठीक है। तो इसमें कोई भी बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, बस आपको इतना याद रखना है कि ये फंक्शन ऐसा फंक्शन है जो कि pointer रिटर्न कर रहा है, यानी कि एड्रेस रिटर्न कर रहा है। इस स्टेटमेंट में सारा खेल है। यहाँ पर हमने क्या किया हुआ है, फंक्शन वन को कॉल कर लिया है p को असाइन करते हुए। तो पहले फंक्शन कॉल होगा, फंक्शन कॉल हुआ तो फंक्शन बॉडी में जंप किया। सिंपल सा यहाँ पर लॉजिक है, स्टैटिक इंट टाइप का x नाम का एक वेरिएबल है जिसको हमने ट्वेंटी से इनिशियलाइज कर लिया है और फिर हमने उस x के एड्रेस को रिटर्न कर लिए। क्यों? क्योंकि ये आप देखेंगे ये because this is a function which is returning pointer, तो ये एड्रेस चला जाएगा इस जगह पे रिप्लेस हो जाएगा और एड्रेस चल जाएगा p में। And then simple printf functions हैं जो कि एक p की वैल्यू को प्रिंट कर रहा है और दूसरा p जिसे पॉइंट कर रहा है उसकी वैल्यू को प्रिंट कर रहा है। ओके, चलिए let us execute this program. So देखिए ये वही प्रोग्राम है जिसमें फंक्शन जो है वो pointer को रिटर्न कर रहा था। सेम प्रोग्राम जो मैंने आपको explain किया इसे बस एग्जीक्यूट करेंगे हम। तो दोनों में क्या आंसर आना चाहिए, इस printf से क्या आना चाहिए, एड्रेस आना चाहिए और इस printf से x की वैल्यू आनी चाहिए। Let us execute it.
C. यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला जो printf स्टेटमेंट है उससे हमें एड्रेस वैल्यू मिल गई और दूसरे स्टेटमेंट से हमें x की वैल्यू मिल गई। मतलब पहला जो है वो x का एड्रेस है जो कि p में एज अ वैल्यू डला हुआ है, और दूसरा जो है pointer p के थ्रू आया, मतलब p जिसे पॉइंट कर रहा है उसकी वैल्यू मतलब x की वैल्यू। तो हुआ क्या यहाँ पे, बस इतना याद रखना आपको, function returning pointer में आपको जब आप कोई ऐसा फंक्शन डिक्लेयर कर रहे हैं जो कि pointer रिटर्न करने वाला है, तो आपको यहाँ पर इंडायरेक्शन ऑपरेटर स्पेसिफाई करना ज़रूरी है उसको डिक्लेयर करने के टाइम पे, ठीक है। देन फंक्शन बॉडी में जब हम रिटर्न करेंगे तो एड्रेस रिटर्न करेंगे, और यहाँ पर हमने क्या किया हुआ है, एक pointer वेरिएबल लिया हुआ है जिसमें हम उस एड्रेस को पास कर दे रहे हैं। एड्रेस पासिंग कैसे हो रही है, फंक्शन को कॉल करने से, क्योंकि वही फंक्शन जो है एड्रेस को लेकर आ रहा है, ठीक है। तो this is how function returning pointer works.